देखो यार, अब हमारे पास कम से कम वही 35 डेज के आसपास का टाइम है, 35 डेज 37 डेज के आसपास का टाइम है। तो अब मैं बस बच्चों से एक ही बात कहूंगा कि जल्दी से अपने को समेटें, जल्दी से अपने को समेटें मतलब उनको जो भी चैप्टर नहीं आते हैं, चाहे वो केमिस्ट्री के हों, चाहे वो फिजिक्स के हों, चाहे वो बायो के हों, वो जल्दी से जल्दी टारगेट बेसिस पे 11 से 12 दिन में उनको कवर कर लें। 11 से 12 दिन में उनको कवर कर ले। कवर करना इन द सेंस कि एक बार उनको पढ़ लें और उनके कम से कम 50-50 100-100 क्वेश्चन लगा लें। फिर से मेरी बात को सुनो, ठीक है। आज हम लोग जिस समय पे बात कर रहे हैं, आई थिंक आज 30 जुलाई है, तो उनका टारगेट होना चाहिए कि 10 से 12 अगस्त के बीच में, 10 से 12 अगस्त तक वो सारा बचा हुआ अपना चैप्टर खत्म कर लेंगे। जो भी कोना कोना बचा हो, कि नहीं किसी का पॉलीमर बचा है, किसी का एवरीडे लाइफ बचा हुआ है, किसी की मॉडर्न फिजिक्स बची हुई है, या किसी का जूलॉजी में कुछ बचा है, या बॉटनी में कुछ बचा है, उसको 10 से 15 दिन के अंदर एनी हाउ खत्म करना है, दिन रात मेहनत करके, ठीक है। और उनके 100-100 50-50 क्वेश्चन लगाने हैं। ऐसा नहीं कि 500 क्वेश्चन लगाने चले गए फिर दूसरा चैप्टर खत्म नहीं होगा। अब बचे हुए जो हमारे पास 25 डेज आ रहे हैं, उसमें बस एक टारगेट रखो, ठीक है, 2 घंटे revision per day subject wise. 2 घंटे रिवीजन का मतलब 2 घंटे सिर्फ केमिस्ट्री नहीं रिवाइज करनी है, 2 घंटे हमें रिवीजन करना है। उसमें हमने बायोलॉजी भी ले ली है, केमिस्ट्री भी ले ली है, फिजिक्स भी ले ली है, ठीक है। 2 से 3 घंटे या 4 घंटे हमें नया पढ़ना है। नया पढ़ना है मतलब पूरी फिजिक्स, पूरी केमिस्ट्री, पूरी बायोलॉजी में जो हमारा वीक है उसको पढ़ना है। कितने घंटे? 3 से 4 घंटे। और पर डे एक पेपर सॉल्व करना है, full syllabus, full syllabus paper solve करना है पर डे एक। पर डे एक मॉक टेस्ट पेपर सॉल्व करिए, ठीक है। और 4 5 6 मॉक टेस्ट पेपर जब इकट्ठे हो जाए, मतलब 6 मॉक टेस्ट पेपर का एक साथ एनालिसिस करिए कि कौन से हमारे टॉपिक वीक हैं, कौन से हमारे टॉपिक स्ट्रांग हैं। वो मैंने जैसे पिछली क्लास में बताया था वैसे एनालिसिस करेंगे कि एक टेबल बना लेंगे, ठीक है, कि मैंने 5 फुल टेस्ट दिए, उसमें सरफेस केमिस्ट्री से कितने क्वेश्चन आए, इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री से कितने आए, एटॉमिक स्ट्रक्चर से कितने आए, जीओसी से कितने आए, हाइड्रोकार्बन से कितने आए, ठीक है, पी ब्लॉक से कितने आए, कोऑर्डिनेशन केमिस्ट्री से कितने आए। तो 5 टेस्ट में मान लो सपोज करो हमारे पास पी ब्लॉक से 20 से 22 क्वेश्चन आए, 20 क्वेश्चन में से मैंने सिर्फ 10 क्वेश्चन किए, इसका मतलब पी ब्लॉक हमारा कमजोर है। अब चेक करो कौन से क्वेश्चन गलत हुए, उस पोर्शन को अच्छे से रीड करो, पढ़ो, फिर से करो। इसी तरह से एटॉमिक स्ट्रक्चर में गए, देखा यार वहां से हमारे पास 12 क्वेश्चन आए हैं 5 पेपरों में और हमने 4 ही किए हैं, इसका मतलब वो अभी हमारा वीक है, तो कौन सा पोर्शन वीक है। तो पर डे एक टेस्ट देते जाओ और एक टेस्ट की एनालिसिस ना करो, क्यों वो इजी भी हो सकता है, टफ भी हो सकता है, हो सकता है जो क्वेश्चन आया वही तुम्हें सिर्फ ना आता हो, बाकी सब आता हो। तो कम से कम 5 टेस्ट की एनालिसिस करो।
कम से कम कितने, 5 टेस्ट की एनालिसिस करो, ठीक है। तुम पर डे जब एक टेस्ट दोगे तो कम से कम पेपर तक पहुंचने पहुंचते पहुंचते 25 से 30 फुल टेस्ट दे चुके होगे। तो इससे क्या होगा, इससे पेपर में बैठते समय तुम प्रेशर हैंडल कर पाओगे। क्यों? तुम तो उसी तरह फील करोगे ना जैसे तुम डेली टेस्ट देते हो। अलार्म लगा के दीजिएगा, 2 घंटे 50 मिनट, 2 घंटे 40 मिनट, 2 घंटे 30 मिनट का, और जैसे ही जैसे ये टारगेट पूरा होता जाए टाइम को रिड्यूस करते चले जाना। तो पहली बात तुम्हारा पेपर नहीं छूटेगा, दूसरी बात तुम प्रेशर नहीं फील करोगे, और तीसरी बात तुम्हें पक्का पता होगा कि तुम्हारे कितने नंबर आएंगे। क्यों? 25 से 30 टेस्ट में जो एवरेज आ रहा होगा, लास्ट के 10 टेस्ट का जो एवरेज होगा वही पेपर में आएगा। तुम्हारा रिजल्ट आउट है वही लगभग पेपर में आएगा। उसमें 10 15 20 नंबर बढ़ा सकते हो या 10 15 20 नंबर कम कर सकते हो, इतने ही नंबर आते हैं, आप चेक कर लीजिएगा, ठीक है। तो इस तरह से आप प्रिपरेशन करें लास्ट में। ऐसा नहीं है कि लास्ट के दिन तक सिर्फ तुम पढ़ते ही रहो, क्योंकि रिवीजन नहीं करोगे तो दिमाग में चीजें स्टोर नहीं होंगी, स्टोर नहीं होंगी तो वहां निगेटिव करके आओगे। और यदि तुमने एक भी पूरे पेपर में यदि 8 से 10 निगेटिव कर दिए तो समझ लेना सिलेक्शन ही नहीं होगा, समझ लेना सिलेक्शन ही नहीं होगा 8 से 10 निगेटिव या 15 निगेटिव करने पर। तो ध्यान रखिए निगेटिव नहीं होनी चाहिए। और निगेटिव कम कब होंगे? जब तुम रिवीजन अच्छा रखोगे और बार बार टेस्ट दोगे। क्यों? बार बार टेस्ट देने से तुम्हें अपनी सिली मिस्टेक पता चलेंगी, और रिवीजन करने से तुम्हारा रिवीजन पक्का रहेगा, तो फार्मूले अच्छे से याद रहेंगे, डाटा अच्छे से याद रहेगा, जो भी कुछ होता है वो सब अच्छे से याद रहेगा, ठीक है। तो क्या करो, टारगेट लेके 10 से 15 दिन में अपना सारा सिलेबस समेट लो, उसके बाद अपना टाइम टेबल सेट कर लो, 2 से 3 घंटे रिवीजन का, 3 से 4 घंटे वो टॉपिक जो हमारे वीक है उनको पढ़ने का, और एक टेस्ट पेपर सॉल्व करने का। और यदि इससे ज्यादा टाइम मिलता है तो जो हमारे सब टॉपिक वीक है उनको और ज्यादा पढ़ लो।